हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे वॉल्यूम इंडिकेटर का सीक्रेट स्ट्रेटजी बताने वाला हूं। यानी कि दोस्तों वॉल्यूम को देखकर कैसे आपको दोस्तों 100% कंफर्मेशन मिलेगा कि मार्केट कहां जाने वाली है। दोस्तों मैं आपको सच बता रहा हूं कि इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। इस वीडियो में दोस्तों आप खाली नहीं जाएंगे, आप कुछ ना कुछ तो सीख के जाएंगे। तो आप लोग इस वीडियो को दोस्तों लाइक कर दो और फिर चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कि अगर दोस्तों आप निफ्टी में ट्रेड करते हो चाहे किसी स्टॉक में, सिंपल सा आपको क्या करना है कि अगर आप लोग निफ्टी में ट्रेड करते हो तो आपको जाना है निफ्टी के फ्यूचर में, यानी कि निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट आपको ओपन करना है। आप ओपन कर लेंगे तो आपको कुछ ऐसे चार्ट दिखाई देगा, ठीक है। अगर दोस्तों आप ट्रेड करते हो चाहे ऑप्शन में, चाहे बैंक निफ्टी, चाहे फ्यूचर, आप दोस्तों कहीं भी ट्रेड करते हो, ठीक है। अगर आप निफ्टी में करते हो तो आपको निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट ओपन करना है। अगर आप बैंक निफ्टी में करते हो तो आपको बैंक निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट ओपन करना है, ठीक है। अगर आप सेंसेक्स में करते हो तो आपको सेंसेक्स का फ्यूचर चार्ट ओपन करना है। मैं आपको बताता हूँ कि वॉल्यूम इंडिकेटर का जो सीक्रेट है, आपको कैसे पता चलेगा कि मार्केट कहाँ जाने वाली है। आप दोस्तों सही एंट्री एग्जिट कर सकते हो। जो मैं आपको स्ट्रेटजी सिखाने वाला हूँ बहुत पावरफुल है। करना क्या है तो आपको, ठीक है, सबसे पहले क्या करना है कि जैसे दोस्तों आप निफ्टी का चार्ट ओपन करेंगे फ्यूचर का, उसके बाद आपको जाना है इंडिकेटर वाले ऑप्शन पे। देखो अगर आप पहली बार जब ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको जो ये वॉल्यूम का लाइन आपको दिख रहा है दोस्तों, ये आपको दिखाई नहीं देगा। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे इसे डिलीट करके दिखाता हूँ, ठीक है। आपको इस पर क्लिक करना है, यहाँ से डिलीट। अब मैं आपको लगा के दिखाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले आपको जाना इंडिकेटर वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे आपको सर्च करना है वॉल्यूम, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ वॉल्यूम, वॉल्यूम, यहाँ पे देखो दोस्तों ये रहा। जैसे दोस्तों यहाँ पे इतना लिखेंगे ये आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा, इसी पे क्लिक करना है, ठीक है। जहाँ देखो ये लग गया, देख सकते हैं कि ये वॉल्यूम का इंडिकेटर दोस्तों यहाँ पे लग गया है। अब आपको करना क्या है, इस वाले पॉइंट पे आज ओपन हुई है, यानी कि गैप डाउन मार्केट ओपन हुई है। जो यहाँ पे एसल थे, मार्केट गैप डाउन ओपन हुई तो सारे बायर्स के एसल खा गए। अब यहाँ पे मार्केट किसके कंट्रोल में, सेलर के। और जब मार्केट ओपन हुई गैप डाउन, ये कैंडल आपको दिख रही है यहाँ पे फर्स्ट वाली कैंडल ग्रीन ग्रीन। मार्केट दोस्तों जब ओपन हुई, ओपन होते ही इस कैंडल को कंट्रोल कौन किया, बायर। लेकिन लास्ट में जब यहाँ तक हाई मारी, उसके बाद यहाँ से एक्टिव हो गए सेलर, और सेलर मार्केट को ला के यहाँ पर क्लोज किए। उसके बाद देखिए दोस्तों मार्केट नीचे गिर गई है। मतलब कि जब मार्केट ओपन हुई तो पहले तो गई ऊपर, अब यहाँ पे कुछ लोग तो बाय किए होंगे, यानी कि दोस्तों मार्केट के पास कोई एसल नहीं था। अब यहाँ पे मार्केट को तो अपना एसल को लाना है ना, जब तक मार्केट को कोई एसल नहीं मिलेगा तब तक मार्केट कैसे मूव करेगी। तो यहाँ पे पहले मार्केट ने लोगों को दिखाया कि मैं अब ऊपर जा रही हूँ। अब यहाँ पे लोगों ने किया बाय, जैसे जैसे लोगों ने यहाँ पे बाय किया मार्केट यहाँ से नीचे गिर गई। अब सारे के सारे यहाँ के जो एसल थे सारे के सारे एसल खा गई। अभी दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि वॉल्यूम की इंडिकेटर स्ट्रेटजी क्या है, लेकिन दोस्तों आपको इससे पहले ये समझना पड़ेगा। आपने देखा कि यहाँ पे बायर हो गए ट्रेप, बायर के एसल तो खत्म हो गए। बायर के एसल खत्म होने के बाद आप किसके यहाँ पे एसल पड़े हैं, सेलर के यहाँ पर। और यहाँ पर दोस्तों आप अगर नीचे देखेंगे तो नीचे की तरफ कोई भी एसल नहीं है, देखो यहाँ पे ये कोई भी एसल नहीं है, तो मार्केट कहाँ जाएगी? ऑब्वियसली मार्केट जाएगी ऊपर। कैसे? जैसे मैंने आपसे कहा था कि मार्केट ज़्यादातर 100 में से 99% चांस रहता है कि मार्केट जहाँ पे एसल है उसी को खाने के लिए जाती है। अब यहाँ पे पहले से तो यहाँ पे बायर के एसल तो खत्म हो गए थे और बाकी के एसल जो थे सेलर के हैं। अब बायर के एसल को खाने के बाद मार्केट नीचे आई। अब नीचे आने के बाद लोगों ने यहाँ पे सेल किया होगा, ठीक है, बहुत लोगों ने दूसरी कैंडल पे एंट्री ली होगी। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हैं तो आपको सोचना चाहिए कि भाई नीचे तो यहाँ पे कोई एसल नहीं है। इस वाले पॉइंट पे जितने लोगों ने बाय किया होगा यानी कि सेल किया होगा वो लोग ट्रैप हो गए होंगे हंड्रेड परसेंट। अब मान लो कि यहाँ पे आपको दिखा कि बायर हो गए ट्रैप, आपको दिखा कि ये मार्केट अब नीचे जाने वाली है क्योंकि मार्केट सेलर के कंट्रोल में है, तो आप लोग हंड्रेड परसेंट यहाँ पे दूसरी वाली कैंडल पे एंट्री लोगे। अब जैसे एंट्री लोगे मार्केट आपको ट्रैप कर देगी, उसके बाद मार्केट आपके एसल को खाने के लिए ऊपर जाएगी क्योंकि यहाँ पे सेलर के एसल पड़े हैं और इसके नीचे कोई एसल नहीं है, तो ऑब्वियसली मार्केट ऊपर ही जाएगी। मार्केट के पास कोई एसल नहीं था क्योंकि दोस्तों मार्केट बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन हुई थी, तो मार्केट के पास जब कोई एसल नहीं बचता तो मार्केट अपना एक नया एसल क्रिएट करती है। जो सेलर के एसल थे मार्केट ने इस एसल को खाने के लिए दोबारा से मार्केट ऊपर गई और यहाँ पे सारे एसल को खा के मार्केट यहाँ तक गई। देख सेलर के एसल जो था दोस्तों यहाँ पर भी था और यहाँ पर भी था, तो मार्केट कहाँ तक गई? यहाँ तक, जहाँ तक सेलर का एसल था। अब यहाँ पे सेलर के एसल को खाने के बाद मार्केट फिर से ये अपना एक डाउन ट्रेंड बना रहा है। यहाँ से दोस्तों मार्केट डायरेक्ट नीचे नहीं आएगी। अगर यहाँ पे बायर की एसल को खाना होगा मार्केट डायरेक्ट नीचे नहीं गिरेगी, मार्केट कुछ ऐसे ऐसे करके ऐसे करके यहाँ से इस तरह से आ सकती है, ठीक है। उस स्ट्रेटजी की बात करते हैं जो कि मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम इंडिकेटर की स्ट्रेटजी, जो कि दोस्तों अगर आपने सीख लिया तो हंड्रेड परसेंट आप पैसे बना पाओगे। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि दोस्तों जो लोग बाय किए थे यहाँ पर आपको ये नहीं पता है कि मार्केट यहाँ से चेंज होने वाली है, ठीक है। दोस्तों स्ट्रेटजी ये है कि जब दोस्तों मार्केट अगर यहाँ पे डाउन ट्रेंड में है, ठीक है, मार्केट नीचे गिर रही है, तो जब भी ट्रेंड चेंज होने वाला होगा तो सिंपल सा आपको एक सिग्नल ये वॉल्यूम इंडिकेटर आपको देगा सिग्नल कि यहाँ से मार्केट चेंज होने वाली है। कैसे देखो, मार्केट जब गिर रही थी तो यहाँ पे देखो दोस्तों एक यहाँ पे ग्रीन वाला वॉल्यूम छोटा सा बना है, उसके बाद जो सेकंड वाला है ये दोस्तों एक रेड वाला वॉल्यूम बना है। कि जब दोस्तों मार्केट चेंज होने वाली रहेगी, यानी कि अगर मार्केट नीचे गिर रही है यानी कि मार्केट अप ट्रेंड में चेंज होने वाली होगी, तो ऐसे ही पैटर्न आपको दिखाई देंगे। कैसे, एक यहाँ पे आपको छोटा सा ग्रीन ग्रीन वॉल्यूम की पट्टी दिखेगी, उसके बाद यहाँ पे जो दूसरा बनेगा यानी कि सेकंड वाला दोस्तों ये काफी बड़ा रहेगा पहले वाले से, दो पट्टी ऐसे दिखाई देती है वॉल्यूम की, तो दोस्तों समझ आना कि यहाँ से मार्केट चेंज होने वाली है। उसके बाद देखेंगे कि मार्केट डायरेक्ट ऊपर जाएगी बहुत तेजी से। वॉल्यूम का कैंडल है दोनों दोस्तों, मैंने आपको बताया कि आपको यही दोनों देखना है, यानी कि दोस्तों ये इंडिकेटर वॉल्यूम का आपको पहले से ही सिग्नल दे दिया कि मार्केट चेंज होने वाली है। देखो यहाँ पे ये वाली कैंडल रही, यहाँ पे देखो ये, तो अगर आपको पता होता है कि यहाँ पे ये वॉल्यूम ऐसा बन रहा है और यहाँ से ट्रेंड चेंज होने वाला है, तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे एंट्री इस वाले कैंडल पे लेते ही नहीं और आप यहाँ पे लॉस से बच जाते। एक बात ध्यान रखना कि दोस्तों ये स्ट्रेटजी सिर्फ कॉल साइड के लिए है, यानी कि जब मार्केट ऊपर जाएगी तब दोस्तों आपको ये सिग्नल मिलेगा। जैसे कि जब मार्केट नीचे गिर रही थी तो यहाँ पे आपको एक छोटा सा वॉल्यूम दिखा, वो भी यहाँ पे ग्रीन है। उसके बाद जो सेकंड वाला है दोस्तों वो रेड है और यहाँ पे पहले वाले से बड़ा है। और उसके बाद देखो मार्केट यहाँ से चेंज हो गई है और अप ट्रेंड में गई है। आपको अगर ऐसा पैटर्न दिखता है, आप दोस्तों ऐसे देख देख के ट्रेड करोगे तो आपको कुछ ना कुछ तो फायदा जरूर होगा हंड्रेड परसेंट। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे देखो तो ये स्ट्रेटजी बहुत पावरफुल है। बस आपको दोस्तों ये पैटर्न को देखना है कि जब पैटर्न बने तब। जैसे कि आपको दिखा कि मार्केट जा रही नीचे, ठीक है, मार्केट यहाँ से जब गिरने लग गई और यहाँ पे जैसे मैंने आपसे कहा था कि यहाँ पे फर्स्ट वाला वॉल्यूम जो है वो ग्रीन रहेगा, छोटा रहेगा, और जो सेकंड रहेगा वो काफ़ी बड़ा रहेगा और ये रहेगा रेड में। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपल सा ही फॉलो करना है। जैसे मैंने आपसे कहा कि पहला वाला छोटा रहेगा और रहेगा ये ग्रीन, और यहाँ पे जो सेकंड है दोस्तों ये रहेगा रेड और ये पहले वाले से रहेगा काफ़ी बड़ा। उसके बाद देखिए दोस्तों मार्केट यहाँ से चेंज हो गई है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि मार्केट चेंज होने से पहले आपको पहले ही यहाँ पे सिग्नल मिल जाता है कि मार्केट अब चेंज होने वाली है। यहाँ पे देख सकते हैं ये, ठीक है, पहले ही दोस्तों यहाँ पे आपको सिग्नल मिल गया कि मार्केट अब यहाँ से नीचे जाने वाली है। अगर दोस्तों आप ये फॉलो करते हो, आप जाके इसको टेस्ट करो, यानी कि आप इसे जाके चार्ट पे खुद देखो खुद कि हाँ ये चार्ट पे कैसे हो रहा है। और जैसे मैंने आपसे बताया कि दोस्तों अगर आप निफ्टी में, बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हो तो आपको जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना है क्या निफ्टी फ्यूचर। अगर आप निफ्टी में करते हो तो, तो आपको निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट देखना है, उस पर आपको वॉल्यूम इंडिकेटर का यूज करना है, तब दोस्तों आपको सही से कंफर्मेशन मिलेगा। आप दोस्तों वीडियो बस यहीं तक थी। अगर दोस्तों आपको समझ में आ गया है, आपको दोस्तों कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को भाई लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप अभी तक नए हैं तो।